Welcome to Priyansi Study Point. Hello दोस्तों, इस वीडियो में हम वन लाइनर GK के क्वेश्चंस के बारे में चर्चा करेंगे जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है, गुणसूत्र क्या है? तो ये है न्यूक्लाइड में पाई जाने वाली छाए के समान रचना जो आनुवंशिक कोड को ले जाती है, ये गुणसूत्र कहलाती है। हमारा अगला प्रश्न है, टीबिया नाम की हड्डी किस अंग में पाई जाती है? टीबिया नाम की हड्डी किस अंग में पाई जाती है? तो इसका उत्तर है टांगों में। टीबिया नाम की हड्डी टांगों में पाई जाती है। हमारा अगला प्रश्न है, एक बार कितने पास्केल के बराबर होता है? एक बार कितने पास्केल के बराबर होता है? तो ये एक सौ पाँच, वन जीरो फाइव पास्केल के बराबर एक बार होता है। हमारा अगला प्रश्न है, दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त की जाती है? दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त की जाती है? तो ये छाल से प्राप्त की जाती है दालचीनी। हमारा अगला प्रश्न है, सूर्य के प्रकाश के सूर्य के प्रकाश में किस रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? सूर्य के प्रकाश में किस रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? तो ये बैंगनी रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है सूर्य के प्रकाश में। हमारा अगला प्रश्न है, ध्वनि के पुनरुत्पादन हेतु किसी सीढ़ी ऑडियो प्लेयर में क्या प्रयोग किया जाता है? तो ये क्वार्ट्ज क्रिस्टल प्रयोग किया जाता है सीडी ऑडियो प्लेयर में। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, एस्ट्रोजन क्या है? एस्ट्रोजन क्या है? तो ये हार्मोन है। एस्ट्रोजन एक हार्मोन है। हमारा अगला प्रश्न है, मानव शरीर में औसतन ऑक्सीजन का तत्व कितने प्रतिशत होता है? मानव शरीर में औसतन ऑक्सीजन का तत्व कितने प्रतिशत होता है? तो ये 65% होता है मानव शरीर में ऑक्सीजन का तत्व। हमारा अगला प्रश्न है, एस्टिग्मेटिक्स एक बीमारी है। एस्टिग्मेटिज्म एक बीमारी है, तो ये आंखों की बीमारी है। एस्टिग्मेटिज्म ये आंखों की बीमारी है। हमारा अगला प्रश्न है, द्वितीय यौन लक्षणों को प्रभावित करने वाला हार्मोन, द्वितीय यौन लक्षणों को प्रभावित करने वाला हार्मोन है, तो ये एस्ट्रोजन हार्मोन है, द्वितीय यौन लक्षणों को प्रभावित करने वाला हार्मोन। हमारा अगला प्रश्न है, सूर्य के प्रकाश में नीला और लाल रंग में से किसका प्रकीर्णन अधिक होता है? सूर्य के प्रकाश में नीला और लाल रंग में से किसका प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? तो नीले रंग का प्रकीर्णन जो है ये सबसे अधिक होता है।
हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, लाल और हरे रंग को मिलाने से किस रंग का आभास होता है? लाल और जब हरा रंग मिला दिया जाता है तो इससे कौन सा रंग बनता है, किस रंग का आभास होता है? तो काले रंग का आभास होता है। हमारा अगला प्रश्न है, विद्युत मोटर की कुंडली पर लगने वाले बलयुग्म की दिशा निर्धारित की जाती है। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम द्वारा जो है ये दिशा जो है निर्धारित की जाती है। हमारा अगला प्रश्न है, जब कार्बन अपर्याप्त ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलता है और उससे जो गैस बनती है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कार्बन मोनोऑक्साइड कहा जाता है। अगर दोस्तों व्यक्ति आगे की ओर झुककर चलता है, पहाड़ी पर चढ़ने वाला व्यक्ति आगे की ओर झुककर चलता है तो किस कारण झुककर चलता है? स्थायित्व के कारण। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक जरूर करना। हमारा अगला प्रश्न है, एच आई वी पॉजिटिव क्या है? एच आई वी पॉजिटिव क्या है? तो एड्स उत्पन्न करने वाला संक्रमण। और दोस्तों एच आई वी का फुल फॉर्म है ह्यूमन इम्यूनो वायरस, एच आई वी का फुल फॉर्म है। हमारा अगला प्रश्न है, हाइड्रोलिक ब्रेक किस नियम पर आधारित है? हाइड्रोलिक ब्रेक किस नियम पर आधारित है? तो यह पास्कल के नियम पर आधारित है हाइड्रोलिक ब्रेक। हमारा अगला प्रश्न है, मानव शरीर का कौन सा अवयव सबसे पहले नाभिकीय परमाणु विकिरण से प्रभावित होता है? मानव शरीर का कौन सा अवयव सबसे पहले नाभिकीय परमाणु विकिरण से प्रभावित होता है? तो ये अस्थि मज्जा यानी बोन मैरी प्रभावित होता है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, महो किसका मात्रक है? महो किसका मात्रक है? तो ये चालकता का मात्रक है महो। हमारा अगला प्रश्न है, इंसुलिन हार्मोन की खोज किसने की थी? इंसुलिन हार्मोन की खोज किसने की थी? तो ये बैटिंग एंड बेस्ट ने की थी। इंसुलिन हार्मोन की खोज किया था किसने? तो ये किया था बैटिंग एंड बेस्ट ने। हमारा अगला प्रश्न है, मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग है जो श्वसन क्रिया, हृदय गति तथा रक्त संचार को नियंत्रित करता है? तो यह है मेड्यूला ओब्लोंगाटा है। हमारा अगला प्रश्न है, प्रिज्म द्वारा विक्षेपण के किस रंग का विचलन सबसे अधिक होती है? प्रिज्म द्वारा विक्षेपण के किस रंग का विचलन सबसे अधिक होती है? तो यह बैंगनी रंग का विचलन सबसे अधिक होती है। हमारा अगला प्रश्न है, कैल्शियम कार्बाइड की पानी के साथ प्रतिक्रिया द्वारा कौन सी गैस निकलती है? कैल्शियम कार्बाइड की पानी के साथ प्रतिक्रिया द्वारा कौन सी गैस निकलती है? तो ये एसिटिलीन गैस निकलती है।
हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, मेंडलीफ किस कारण प्रसिद्ध हैं? मेंडलीफ जो है ये किस कारण प्रसिद्ध हैं? तो ये तत्वों के आवर्ती वर्गीकरण के कारण मेंडलीफ प्रसिद्ध हैं। हमारा अगला प्रश्न है, धान का वैज्ञानिक नाम बताइए। तो धान का जो वैज्ञानिक नाम है ये ओराइजा सैटाइवा है धान का वैज्ञानिक नाम। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, दूध को दही में परिवर्तित करने वाला एंजाइम है। दूध को दही में परिवर्तित करने वाला एंजाइम है तो ये रेनिन एंजाइम है, दूध को दही में परिवर्तित करने वाला एंजाइम। हमारा अगला प्रश्न है, मस्तिष्क का कौन सा भाग श्वसन की क्रिया पर नियंत्रण रखता है? मस्तिष्क का कौन सा भाग श्वसन की क्रिया पर नियंत्रण रखता है? तो ये मेड्यूला ऑब्लोंगेटा है, ये मेडुला ऑब्लोंगेटा श्वसन क्रिया पर नियंत्रण रखता है। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं कुछ अन्य प्रश्नों के साथ, कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।